गुड आफ्टरनून किड्स हमने ऊ से उल्लू और ऊ से उन की मात्रा सीखी, उससे आगे आएगा ऋषे ऋषि। हमारी टेक्स्ट बुक में ऋषि ऋषि की मात्रा पीछे दी हुई है तो पेज नंबर थर्टी वन आपको ओपन करना है और ऋषि ऋषि यह टेक्स्ट बुक में लिखने के लिए नहीं दिया है, बट मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ कि ऋषि ऋषि की मात्रा का सिंबल होता है हाफ कट, जो व्यंजन के नीचे लगता है, जो हम आप टेक्स्ट बुक में व्यंजन के नीचे लिखकर हम लिखेंगे। तो ऋ से ऋषि की मात्रा का सिंबल हाफ कड़ होता है या सी होता है, जो व्यंजन के नीचे लगता है और हम उसे री ऐसा बोलेंगे। री से ऋषि बोलते थे, ऐसे री। और जब भी र आएगा व्यंजन में तब री में भी हमें नीचे हाफ कट नहीं लगाएंगे, री हम ऐसे ही लिखेंगे। वो मैं आपको नीचे व्यंजन में एक्सप्लेन करती हूँ। हम पहले अभी नोटबुक में लिखेंगे सीधा, क्योंकि टेक्स्ट बुक में नहीं दिया है। तो यहाँ पर जैसे क है और क में री की मात्रा लगाएंगे तो ऐसे हाफ कट क्री ऐसा बोलेंगे। क्री बोल बोल कर लिखना है। फिर लिखेंगे ख तो लिखेंगे ख्री। फिर आएगा ग, ग्री ऐसा बोलेंगे ग्र। फिर आएगा घ तो बोलेंगे ग्रु। फिर अंक से खाली में भी आएगा ऐसे। फिर आएगा च्रू। फिर आएगा छ्रू। फिर आएगा ज़्रू ज़्रू। यन से खाली। फिर आएगा ट्रू ठ्रू ड्रू ड्रू। अणु त्रु थ्रू द्रु ध्रु। नृ प्रु फ्रु ब्रु।
भ्रू, मृ, यु. अभी आया र तो र में हम ऐसा ही लिखेंगे। र ऑलवेज ऐसे ही लिखा जाएगा, चाहे कोई भी वर्ड्स हो उसमें र हम ऐसे ही लिखेंगे। तो ये हुआ रू, लृ, वृ, श्रु श्रु श्रु, हु। हमें ऐसे हम ह लिखेंगे और यहाँ बीच में आएगा हु, क्षुरु, त्रु, ग्रु एंड श्रु। तो आपको ऐसे लिखना है। यहाँ मैंने एक स्पेस की जगह रखी है, वहाँ आपको दोबारा बोल बोल कर लिखना है। तो व्यंजन में हम ऐसे पहले रू की मात्रा लगाएंगे, उसके बाद हम वर्ड्स लिखेंगे। वर्ड्स कौन से हैं? जो हमारी टेक्स्ट बुक में है वर्ड्स, वही आपको लिखना है। जैसे ये हम पढ़ेंगे ग्रु ह, आप देख सकते हैं ग, उसमें रू की मात्रा मतलब बना ग्रु ह, ग्रु ह मतलब जो हम घर बोलते थे, मकान बोलते थे, उसे हम गृह भी बोल सकते हैं। तो ये गृह है। फिर है ये मृ ग, म में रू की मात्रा तो मृ ग, मृ ग मतलब जो हमने छोटी की मात्रा में हिरण लिखा था और हम इंग्लिश में डियर बोलते हैं, उसे हम मृग भी बोल सकते हैं। मतलब एक ही व्यक्ति के नाम के अलग अलग तरीके से हम लिख सकते हैं। ये है वृक्ष, जिसे हम ट्री बोलते हैं, झाड़ बोलते हैं। ये व से वृक्ष हुआ, पेड़ भी बोलते हैं हम। तो ये व में री की मात्रा लगाई तो बनाइए वृक्ष। फिर है जो राजा था उसको हम अभी रू की मात्रा लगाकर नृप बोलेंगे। नृप मतलब राजा। तो न रू की मात्रा नृ प नृप। और ये कुछ अदर वर्ड्स है जो मैंने टेक्स्ट बुक में लिख कर रेडी किए हैं, तो आपको यहाँ लिखना है। पहले में लिखेंगे हम ऋषि, ऋषि तो आएगा ही हमारा। री, री हम ऐसे ही लिखेंगे, री शी, छोटी की मात्रा शी, री शी. फिर है ग्रु ह, जो अभी हमने टेक्स्ट बुक में पढ़ा। फिर है मृ ग मतलब हिरण। फिर है वृक्ष, वृक्ष। फिर है नृप, नृप। फिर है रू तु। अगर ऋतु लिखना है हमें तो रू हम ऐसे ही लिखेंगे, रू तु। फिर है क्री श क, कृषक। फिर है ध्रुत, मतलब जो हम टू लेटर वर्ड्स में सीखे थे ठग, उसे हम ध्रुत भी बोलेंगे। फिर है तृण, मतलब एक घास का छोटा सा तिनका, उसे हम तृण भी बोलेंगे। फिर है कृषि, मतलब जो खेती बोलते थे ना, खेती हम करते हैं, उसे हम कृषि भी कहेंगे। और एक बॉय का नाम भी हो सकता है कृषि। फिर है कृपा, कृपा। फिर है ध्रुव ग। फिर है द्रोणा, द्रोणा मतलब किसी से नफरत करना। अमृत, अमृत। फिर आया वृषभ, वृषभ। और ये है ह लिखा है पर हम हृदय बोलते हैं, इसका प्रोनाउंसिएशन हृदय होता है। तो जैसे मैंने ह में बताया था, पहले ऐसे ह लिख लेंगे और यहाँ पर हम री की मात्रा लगाएंगे, री द य, हृदय। तो आपको ये ट्वेल्व वर्ड्स ही ओनली करने हैं और जल्दी कोई नहीं है। थर्सडे तक कंप्लीट करना है, अच्छे से समझिए। नीचे ऐसे रू की मात्रा का सिंबल होता है और उसे री ही बोला जाता है। जिसकी व्यंजन के नीचे लगता है उसे हम बोलेंगे गृ, ध्रुव, ध्रुव, ऐसे हम बोलना है। आपको सिर्फ सिंबल याद रखना है अच्छे से, तो आप अच्छे से लिख पाएंगे। Thank you.